दोस्तों जैसा कि आप सभी जानते हैं फ्लिपकार्ट पर bigsavingdays sale चल रही है जो चलेगी पंद्रह जनवरी से बीस जनवरी तक, और इस सेल में काफी सारे स्मार्टफोन के प्राइस काफी ड्रॉप हुए हैं। और दोस्तों आपने तो मन बना ही लिया होगा कोई ना कोई नया स्मार्टफोन लेने का, कई दोस्तों ने तो ऑर्डर भी लगा दिया होगा। आपने कौन सा स्मार्टफोन ऑर्डर लगाया है या फिर आप ऑर्डर लगाने की सोच रहे हो वो आप हमें कमेंट बॉक्स में बता सकते हैं। वहीं पर अगर आप एक सस्ते बजट रेंज में बेहतरीन स्मार्टफोन लेने की सोच रहे हो तो आज की इस वीडियो में मैं लेके आया हूं बहुत ही सस्ती रेंज में मिलने वाले दो बहुत ही बढ़िया स्मार्टफोन, दोनों एक ही कंपनी के हैं हमारे पास, जिसमें पहला स्मार्टफोन तो पोको ने हाल ही में लॉन्च किया है पोको C fifty नाम से, और दूसरा हमारे पास poco C thirty one. तो इन दोनों स्मार्टफोन की अनबॉक्सिंग और कंपैरिजन करेंगे एक साथ और देखेंगे कौन सा स्मार्टफोन रहेगा आपके लिए बेस्ट। अगर दोस्तों आप पूरी वीडियो को देख लेते हो तो आप पोको C fifty को तो कभी नहीं लोगे बल्कि poco C thirty one लोगे। ऐसा क्यों, वो मैं आपको सारा कुछ वीडियो में बताने वाला हूं। उससे पहले हम इन दोनों स्मार्टफोन के हाईलाइट फीचर्स को जान लेते हैं। दोस्तों पोको C fifty दो वेरिएंट में लॉन्च हुआ है। इसमें आपको पहला वेरिएंट है वो two G B thirty two G B variant जो आपको छह हजार दो सौ निन्यानवे रुपए के आसपास मिल जाएगा। परसों ही तक छह हजार चार सौ निन्यानवे रुपए का हो रखा था, लेकिन फिर से प्राइस ड्रॉप हो गया है। और ये जो हमारे पास three G B thirty two G B variant है ये कुछ दिन पहले सात हजार दो सौ निन्यानवे का था और अभी ये छह हजार नौ सौ निन्यानवे रुपए का हो गया है। वहीं पोको C thirty one में भी आपको दो वेरिएंट मिलते हैं। इसमें three G B thirty two G B variant आपको मिल रहा है छह हजार नौ सौ निन्यानवे रुपए का, और मैं रिकमेंड करूंगा फोर जी बी वेरिएंट को परचेज करने के लिए। मात्र पांच सौ रुपए ऊपर खर्च करने हैं और उसमें आपको four G B RAM sixty four G B का इंटरनल स्टोरेज मिल जाएगा। तो फ्रेंड्स अब हम जल्दी से करते हैं इन दोनों स्मार्टफोन की अनबॉक्सिंग और कंपैरिजन। आप हमारे साथ बने रहिए वीडियो में। चैनल पे आए हो फर्स्ट टाइम और अभी तक अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हुआ है तो जरूर कर दीजिए, क्योंकि ऐसी वीडियोस मैं आपके लिए रेगुलर यहां पर लाता रहता हूं। तो आइए दोस्तों सबसे पहले तो हम इन दोनों स्मार्टफोन के बॉक्स पैकिंग पर नजर डालते हैं। तो येलो कलर के बॉक्स आते हैं दोनों स्मार्टफोन के। मोबाइल का डिजाइन आपको दोनों स्मार्टफोन के बॉक्स में कहीं भी नजर नहीं आएगा। ब्लैक फॉन्ट में यहां पर मॉडल नेम को मेंशन किया गया है, पोको की ब्रांडिंग और मेड इन इंडिया भी यहां पर स्पेशली मेंशन किया गया है। बॉक्स के बैक साइड में कुछ हेडलाइन फीचर्स आपको देखने को मिलते हैं जिन्हें मैं वीडियो में आपको आगे बताता रहूंगा। तो चलिए जल्दी से दोनों स्मार्टफोन के बॉक्स ओपन कर लेते हैं। पोको C fifty का बॉक्स कुछ इस तरह से ओपन होता है, वहीं Realme C thirty one का बॉक्स कुछ इस तरह से ओपन होता है। तो यहां पर हम शुरुआत पोको C fifty से करेंगे। तो यहां पर हम इसे ओपन कर लेते हैं ढंग से। सबसे ऊपर स्मार्टफोन हमें नजर आता है, इसे फिलहाल साइड रख के अंदर देखें तो एक बॉक्स और निकल के आता है, इसे हम साइड कर लेते हैं।
और यहाँ पर आपको एक व्हाइट कलर का टेन वोल्ट का चार्जर अडेप्टर दिया गया है फाइव वोल्ट टू एम्पियर की आउटपुट रेटिंग के साथ। और इसके बाद normal micro U S B cable मिलती है। केबल की लेंथ और क्वालिटी तो बढ़िया है, टाइप सी होती तो और बढ़िया होता। इसके बाद आते हैं पोको सी थर्टी वन पर। सबसे ऊपर रखा हुआ है स्मार्टफोन, इसे फिलहाल साइड रख के अंदर एक मिनी बॉक्स हमें देखने को मिलता है, जिसके बैक साइड में सिम इजेक्टर पिन, अंदर quick start guide, user manual दिया गया है। लेकिन दोस्तों ये दोनों स्मार्टफोन आपको कवर नहीं दे रहे हैं, वो आपको अलग से परचेज करना पड़ेगा। ब्लैक कलर का चार्जर अडेप्टर मिलता है आपको टेन वोल्ट का, फाइव वोल्ट टू एम्पियर की आउटपुट रेटिंग के साथ, और ब्लैक कलर की ही यू एस बी केबल मिलती है, नॉर्मल माइक्रो यू एस बी cable यहाँ भी दी गई है। लेंथ और क्वालिटी यहाँ भी आपको सही मिल जाती है। और ये है दोनों स्मार्टफोन जिनका फ्रंट लुक कुछ ऐसा आपको देखने को मिलेगा। इन हैंड फील दोनों ही स्मार्टफोन हाथ में एक जैसे लग रहे हैं, सेम थिकनेस है, सेम हाइट है और दोनों पर आपको ड्रॉप नॉच डिस्प्ले मिलती है। लेकिन दोस्तों किसी भी स्मार्टफोन पर पहले से कोई भी स्क्रैच गार्ड लगा हुआ नहीं मिलता है। जब भी नया स्मार्टफोन परचेस करो एक टेम्पर्ड ग्लास उसी टाइम लगा लीजिए, आपका मोबाइल स्क्रैच से भी बचेगा, टूटने का डर भी कम बना रहेगा। और ये है दोनों स्मार्टफोन के बैक साइड का लुक, जहां आपको प्लास्टिक बॉडी मिलती है, कॉर्नर इनके कर्वी हैं। अब मैं एक एक करके दोनों स्मार्टफोन के बैक पैनल आपको दिखाता हूं। तो ये पोको C fifty का बैक पैनल, जहां पर आपको फिंगरप्रिंट सेंसर दिया गया है, लेदर फिनिशिंग आपको मिलती है इसके बैक पैनल में, नीचे पोको की ब्रांडिंग और कैमरा सेटअप, डुअल कैमरा मिलते हैं आपको इसमें, जहां मेन कैमरा आठ मेगापिक्सल का और दूसरा एक supporter A I lens camera with L E D flash light दिया गया है। फ्रंट में ड्रॉप नॉच के अंदर पाँच मेगापिक्सल का सेल्फी कैमरा दिया गया है। वहीं हम पोको सी थर्टी वन का बैक पैनल देखें तो डुअल टोन फिनिशिंग मिलती है, ऊपर है मैट फिनिश और नीचे आपको टेक्सचर डिजाइन, जिन पर लाइनिंग, इन पर रेजिस है, स्क्रैचेस कम आएंगे, ग्रिप अच्छी बनी रहेगी। फिंगरप्रिंट सेंसर आपको यहाँ भी दिया गया है। पोको की ब्रांडिंग कैमरा सेटअप के जस्ट नीचे की गई है और यहाँ पर आपको ट्रिपल कैमरा मिलते हैं, जिसमें मेन कैमरा अठारह मेगापिक्सल का, दो मेगापिक्सल का माइक्रो सेंसर, दो मेगापिक्सल का depth sensor camera with L E D flash light दिया गया है और फ्रंट में पाँच मेगापिक्सल का कैमरा यहां भी मिल जाता है। दोनों स्मार्टफोन के कॉर्नर हल्के से डिफरेंट है, राउंडेड कॉर्नर के साथ आता है पोको सी थर्टी वन और पोको C fifty में आपको फ्लैट कॉर्नर दिए गए हैं, जहां राइट साइड में आपको मिलेगी पावर ऑन की और वॉल्यूम रॉकर्स। ऊपर की side Poco C fifty speaker दे रहा है और three point five M M का audio Jack C thirty one में मिलता है। लेफ्ट साइड में मिलती है सिम ट्रे, जहां आप लगा सकेंगे दो सिम कार्ड और एक मेमोरी कार्ड, तीनों एक साथ दोनों स्मार्टफोन पर। और बॉटम में प्राइमरी माइक, चार्जिंग जैक और three point five M M का ऑडियो जैक C fifty में नीचे की साइड और सी थर्टी वन में आपको ऊपर की साइड दिया गया है और स्पीकर ग्रिल आपको पोको सी थर्टी वन में नीचे की साइड ही मिलता है। दोनों स्मार्टफोन की पावर को हमने पहले ही ऑन कर लिया था और दोनों की जो ब्राइटनेस है उसे भी ऑलरेडी हमने फुल करके रखा हुआ है। तो यहाँ पर अभी आपको ज्यादा bright display Poco C fifty की नजर आ रही होगी, क्योंकि यहाँ पर पोको सी थर्टी वन में कुछ ऐसा ही वॉलपेपर बनाया गया है जहां पर ब्राइटनेस कम लग रही है। तो आप यहां पर देख सकते हैं ब्राइटनेस ज्यादा लग रही है अब पोको सी थर्टी वन की। हालांकि दोनों में आपको चार सौ निट्स की ब्राइटनेस दी गई है।
इसके अलावा डिस्प्ले कलर्स दोनों में आपको काफी अच्छे मिल जाते हैं, आइकन दोनों में आपको थोड़े बहुत अलग देखने को मिलेंगे और यूजर इंटरफेस स्क्रॉल अप करते ही आपको दोनों स्मार्टफोन में सारे के सारे एप्लीकेशन नजर आएंगे। दोनों स्मार्टफोन में साठ हर्ट्ज का रिफ्रेश रेट दिया गया है, टच दोनों का काफी स्मूथ और फास्ट है। और यहां पर आप देख सकते हैं जो पोको C fifty है इसमें आपको कोई भी फालतू प्री इंस्टॉल ऐप, ब्लोटवेयर ऐप नजर नहीं आ रहे होंगे, सारे के सारे गूगल की ओर से यूजफुल एप्लीकेशन दी गई है। जबकि पोको C thirty one में कई सारी प्री इंस्टॉल ऐप आपको नजर आ जाएंगी। हालांकि अनवांटेड ऐप को आप फोन से रिमूव कर सकते हैं। ऐसा इसलिए क्योंकि जो पोको C fifty है ये एंड्रॉयड गो एडिशन के साथ आता है, जिसमें आपको एंड्रॉयड की गो एडिशन ऐप दी गई है, तो फालतू ज्यादा कोई ऐड आपको इसमें देखने को नहीं मिलेंगे और ना ही कोई प्री इंस्टॉल ऐप आपको इसमें नजर आएंगी। दोनों स्मार्टफोन के जो एज और बेजल्स हैं उनमें कोई भी अंतर आपको नजर नहीं आएगा, बिल्कुल सेम टू सेम। कॉर्नर और ऊपर से थिक है और नीचे चिन थोड़ी सी ज्यादा दी गई है। और दोनों स्मार्टफोन में आपको six point five two inch की H D plus I P S L C D दी गई है, जिसका aspect ratio twenty is to nine, screen resolution seven twenty into sixteen hundred pixel और pixel density two sixty nine P P I की दी गई है। और हाइट भी दोनों की सेम है, one sixty four point nine millimetre, thickness same है नाइन एम एम की। वेट में हल्का सा अंतर है, वन नाइंटी टू ग्राम का है C fifty और C thirty one है वन नाइंटी फाइव ग्राम का। दोनों के अंदर फाइव थाउजेंड एम एच की बैटरी लगी हुई है। और अब हम दोस्तों सेटिंग पे नजर डालेंगे तो दोनों स्मार्टफोन की सेटिंग में काफी बड़ा अंतर आपको नजर आने वाला है। तो सबसे पहले यहाँ पर C fifty की सेटिंग ओपन करके आपको दिखाते हैं। यहाँ जो इंटरफेस है बिल्कुल ही अलग आपको देखने को मिलेगा। नॉर्मली आपको ऐसा इंटरफेस देखने को नहीं मिलता था पोको या फिर रेडमी के स्मार्टफोन में, लेकिन यहाँ थोड़ा इजी इंटरफेस दिया गया है जहां बड़े बड़े फॉन्ट आपको नजर आएंगे। वहीं हम पोको C thirty one की सेटिंग को ओपन करें तो यहाँ जो इंटरफेस है वो कुछ इस तरह का आपके सामने खुलता है, जहां सबसे ऊपर अबाउट फोन सेक्शन दिया गया है और यहाँ जो C fifty है इसमें सबसे नीचे अबाउट फोन सेक्शन दिया गया है। और इन्हें हम ओपन करें तो जो हमारा C fifty है इसके अंदर आपको ज्यादा कोई इंफॉर्मेशन नजर नहीं आएगी। Android version twelve go edition का मिलता है आपको, ये यहाँ पर मेंशन किया गया है। बाकी I M E I number यहाँ पर दिखेंगे और फोन नंबर, अभी हमने सिम कार्ड डाले नहीं है तो फोन नंबर यहाँ पर शो नहीं होंगे, तो ज्यादा कोई इंफॉर्मेशन इसकी सेटिंग के अंदर नहीं मिलती। जबकि पोको C thirty one की सेटिंग में आपको काफी सारी इंफॉर्मेशन मिल जाती है। M I U I version twelve point five point one का आपको इसमें मिलता है। स्टोरेज मीटर यहां पर दिया गया है जहां स्टोरेज से रिलेटेड सारी इंफॉर्मेशन आप प्राप्त कर सकते हैं। एंड्रॉइड वर्जन आपको इसमें इलेवन मिलता है। ऑल स्पेसिफिकेशन को ओपन करें तो इसमें आपको three G B RAM plus point five यानी कि पाँच सौ एम बी की वर्चुअल रैम भी मिल जाती है। इसके अलावा टू पॉइंट थ्री गीगाहर्ट्ज का ऑक्टा कोर प्रोसेसर आपको यहां पर दिया गया है। Chipset MediaTek Helio G thirty five का आपको इसमें मिलता है, बेस्ड है ट्वेल्व एन एम के फैब्रिकेशन पर और graphic power V R G eight three two zero के आपको इसमें दिए गए हैं। Three G B RAM L P D D R four X की आपको मिलती है और थर्टी टू जी बी का internal storage, storage type E M M C five point one और एक्सपेंडेबल मेमोरी पाँच सौ बारह जी बी तक आप इसमें बढ़ा सकते हैं। वहीं बात करें पोको C fifty की, तो इसमें दोस्तों आपको मिलेगा टू गीगाहर्ट्ज का क्वाड कोर प्रोसेसर। यहाँ ऑक्टा कोर है, यहाँ क्वाड कोर है, तो देखिए कितना अंतर आ गया। और चिपसेट में भी बहुत बड़ा अंतर है। यहाँ आपको मिलता है MediaTek Helio A twenty two का एक आउटडेटेड चिपसेट, बहुत लो रेंज की मोबाइल में ही आपको ये चिपसेट देखने को मिलता है। तो यहाँ पर नया चिपसेट आपको नहीं मिलता है। ट्वेल्व एन एम का fabrication, graphic power V R G eight three double zero के मिलते हैं, three G B RAM L P D D R four X की, थर्टी टू जी बी का इंटरनल स्टोरेज। यहाँ भी एक्सपेंडेबल मेमोरी पाँच सौ बारह जी बी तक आप बढ़ा सकते हैं। Storage type E M M C five point one का मिल जाता है। और अब हम दोनों स्मार्टफोन के कैमरा पर नजर डालते हैं तो यहाँ ट्रिपल कैमरा है, यहाँ डुअल कैमरा है, यहाँ थर्टीन मेगापिक्सल प्राइमरी, यहाँ एट मेगापिक्सल प्राइमरी कैमरा। तो देखिए दोस्तों कलर का हल्का अंतर नजर आ रहा है, थोड़े से बेटर कलर मुझे यहाँ पर पोको C thirty one के लग रहे हैं, जबकि क्लैरिटी के मामले में तो यहाँ पर पोको C fifty भी पूरी टक्कर दे रहा है सी थर्टी वन के कैमरा को। लेकिन जहाँ जूम की बात आती है तो C fifty आपको मात्र चार गुना जूम सपोर्ट दे रहा है। ये देखिए फोर एक्स जूम क्लैरिटी आप यहाँ पर देख सकते हैं। वहीं आप पोको C thirty one से पूरा का पूरा दस गुना जूम कर सकते हैं। ये हमने यहाँ पर टेन एक्स जूम कर दिया है। टेन एक्स जूम क्लैरिटी कुछ ऐसी आपको देखने को मिलती है, तो जूमिंग पावर ज़्यादा आपको मिल जाती है सी थर्टी वन में। बाकी पोर्ट्रेट का ऑप्शन दोनों में दिया गया है और वीडियो शूट कर सकते हैं आप दोनों स्मार्टफोन में टेन एटी पी में थर्टी एफ पी एस तक। फ्रंट सेल्फी कैमरा दोनों के फाइव मेगापिक्सल के हैं, लेकिन मुझे सेल्फी कैमरा थोड़ा सा बेटर कलर लग रहे हैं C fifty के। यहाँ पर आपको करीब से भी दिखा देते हैं तो देख सकते हैं। हालांकि दोनों स्मार्टफोन में फ्रंट कैमरा फाइव मेगापिक्सल के हैं, लेकिन क्लैरिटी के मामले में C fifty का कैमरा मुझे ज़्यादा बेटर लग रहा है। एक एक पिक्चर यहाँ पर क्यों ना कैप्चर की जाए दोनों स्मार्टफोन के फ्रंट सेल्फी कैमरा से। और अब आपको दिखाते हैं, ये रही दोनों स्मार्टफोन से ली गई सेल्फी। तो कलर का अंतर आपको साफ साफ नजर आ रहा होगा, बेटर कलर यहाँ पर पोको C fifty के कैमरा से मिलते हैं। तो फ्रेंड्स ये दोनों स्मार्टफोन आपको सात हजार रुपए के अंदर मिलते हैं। लेकिन अब बात आती है मैं कौन सा स्मार्टफोन परचेज करना चाहिए। तो दोस्तों आप समझ ही गए होंगे, ज़्यादा अच्छे फीचर्स आपको पोको C thirty one में मिल रहे हैं जो आपको पोको C fifty में नहीं मिलते हैं। हालांकि फिंगरप्रिंट सेंसर यहाँ पर दिया गया है, कैमरा आपको एट मेगापिक्सल का ही मिलता है और यहाँ पर आपको जो प्रोसेसर है वो काफ़ी आउटडेटेड मिलता है, टू गीगाहर्ट्ज़ का quad core processor, MediaTek Helio A twenty two का चिपसेट यहाँ पर काफ़ी पीछे हो जाता है सी थर्टी वन से ये जो पोको C fifty है, क्योंकि यहाँ आपको टू पॉइंट थ्री गीगाहर्ट्ज़ का ऑक्टा कोर प्रोसेसर दिया गया है और MediaTek Helio G thirty five का चिपसेट दिया गया है। मेरे हिसाब से तो C fifty आपके लिए सात हज़ार रुपये में उतना अच्छा नहीं है जितना यहाँ पर पोको C thirty one है। और मैं पोको C thirty one के ये सात हज़ार वाले को भी आपको रिकमेंड नहीं करूंगा, बस पाँच सौ रुपये ऊपर खर्च कीजिए और इसका चार जी बी चौंसठ जी बी वेरिएंट आपको साढ़े सात हज़ार रुपये का मिल रहा है। अभी आपको फ्लिपकार्ट पर चेक कर सकते हैं दोस्तों, काफ़ी सस्ता हो रखा है ये स्मार्टफोन और सेल खत्म होते ही ये साढ़े नौ हज़ार रुपये तक का भी हो जाता है। तो फ्रेंड्स अगर आप चाहते हैं एक नया स्मार्टफोन खरीदना और बजट ज़्यादा नहीं है, साढ़े सात हज़ार रुपये तक ही आप खर्च कर सकते हैं तो Poco C thirty one आपके लिए बहुत बढ़िया स्मार्टफोन रहेगा। ट्रिपल कैमरा आपको इसमें मिल जाते हैं, जी थर्टी फाइव का चिपसेट दिया गया है, काफ़ी अच्छे फीचर्स आपको इसमें मिल जाते हैं। बाकी तो आप सभी की पसंद मैटर करती है। दोस्तों कमेंट बॉक्स में बताइए इन दोनों स्मार्टफोन में से आपको कौन सा स्मार्टफोन पसंद आया, कौन सा आप परचेस करना चाहोगे। आशा करता हूं मेरे द्वारा दी गई जानकारी आप सभी के जरूर कुछ ना कुछ काम आएगी, जिससे आपको मोबाइल परचेज करने में कोई दिक्कत नहीं आएगी।